Uh, very good evening guys, this is Vivek Pandey. Welcome to UGC NET Adda247 YouTube channel. This class for computer science, uh, paper 2, और we are starting for from beginning. Uh, today we start for the chapter 4 यानी कि unit 4 database management system. Database management system एक ऐसा चैप्टर है जिससे आपको क्वेश्चंस हर एग्जाम में 5 से 7 क्वेश्चन, इवन के 7 प्लस भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलता है। तो आज से हम एक नई सीरीज की शुरुआत करें, चैप्टर वाइज का कॉन्सेप्चुअल सीरीज यहाँ पे स्टार्ट करें। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि डेटाबेस यहाँ पे हम स्टार्ट करने वाले हैं। दो तीन पॉइंट है, मैं क्लियर आउट कर देता हूं कि जब डेटाबेस के बारे में बात करते हैं तो पूरे सिलेबस को, अ, मल्टीपल 7 टू 8 सब चैप्टर में डिवाइड किया गया है। अब उन सारे चैप्टर को वन वन डे में हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो जब डेटाबेस का आप UGC NET का सिलेबस आप देख रहे होंगे, you can download from the website या फिर आप हमारे टेलीग्राम लिंक वगैरह में भी इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं, डेटाबेस का, अ, सिलेबस, database management system के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहला यूनिट उसके अंदर है वो ये है, यूनिट 4 का सेक्शन 1, इसको हम बोल सकते हैं, that is a relevant for us. अगर हम ऐसा बोले कि यूनिट 4 है database management system, उसका सेक्शन 1 हमें क्या पढ़ना है, तो सेक्शन 1 हमें पढ़ना है database system and concept and architecture, data model, schema, instance, three schema architecture and data independence, database language and interfaces, centralize and client server architecture for DBMS. ये है आपका क्या, तो लेसन 1 बोल सकते हैं या फिर सेक्शन 1 बोल सकते हैं जो D-, DBMS में आपको पढ़ना है, ठीक है। चलिए <clears throat> तो फ्रॉम the beginning भी अगर मैं बात करता हूं यहाँ से, ठीक है, थोड़ा सा स्टोरी ग्रुप में इसको लेना स्टार्ट करेंगे तो ज्यादा सही रहेगा हमारे लिए, ठीक है, वो हमारे लिए ज्यादा क्लियर आउट रहेगा, ठीक है। जस्ट वेट। चलिए, तो सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ database system concept and architecture पे बात करते हैं तो आ, टॉपिक तो ये है हमें जो कवर करना है इस सेगमेंट में। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि सर डेटाबेस है क्या एंड ऑल that, पहले उस पर बात कर लेते हैं, उसके बाद धीरे धीरे आगे बढ़ रहे होंगे। तो आ, प्यारे बच्चों, अगर मैं बात करता हूँ डेटाबेस के बारे में, अगर मैं बात करता हूँ डेटाबेस के बारे में, ठीक है, एक सेकंड मैं बोर्ड पे आता हूँ, that is ज़्यादा, उसके बाद मैं डायग्राम वगैरह दिखा रहा हूँ। लेकिन सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ डेटाबेस के बारे में, ठीक है, तो डेटाबेस है क्या? कलेक्शन ऑफ इंटररिलेटेड डेटा है। कलेक्शन ऑफ इंटररिलेटेड डेटा को हम लोग डेटाबेस कह रहे हैं।
अगर हम बात करते हैं डेटाबेस के बारे में तो डेटाबेस है मेरा क्या? Collection of interrelated data, collection of interrelated data. Database मेरा क्या है? तो collection of interrelated data, collection of inter related related data, that is called the database. ठीक है, अब इस डेटाबेस को हैंडल करने के लिए जो पैकेज बना उसे हम लोग क्या कह रहे हैं? उसे हम लोग कहते हैं डीबीएमएस, डीबीएमएस। और यही इसी पे पूरा चैप्टर बना हुआ है, ठीक है, डीबीएमएस। तो बेसिकली डीबीएमएस क्या है, अगर मैं बात करता हूं what is a DBMS, तो ये आपका एक सॉफ्टवेयर पैकेज है, it is a software package होता है, ठीक है, ये सॉफ्टवेयर पैकेज होता है which is use to manage database, software package which is use to manage data, which is use to manage database, ठीक है, which is use to manage database. Clear है, कोई कंफ्यूजन नहीं। यानी कि दुनिया का कोई भी सॉफ्टवेयर जिसको डेटाबेस हैंडल करने में इस्तेमाल किया जाता है उसे हम लोग क्या कर सकते हैं, उसे हम लोग डीबीएमएस का सॉफ्टवेयर कह सकते हैं, ठीक। कोई भी सॉफ्टवेयर है जो डेटाबेस का हैंडलिंग करेगा उसको हम लोग डेटाबेस का सॉफ्टवेयर हम लोग यहाँ पे कह देंगे, दैट इज द वे. कोई पंगे नहीं, everything is going well well, everything is going set set, ठीक है। अब पंगा यहाँ पे ये है कि ठीक है सर आपने ये बता दिया, कुछ कुछ पहले टर्मिनोलॉजी समझ लेते हैं उसके बाद बात, बात कर रहे होंगे। तो आपका डीबीएमएस बना, ठीक है, डीबीएमएस बना, डीबीएमएस, इसके एग्जाम्पल आपके क्या आ गए, डी बेस आ गया, डी बेस आ गया, डीबी वन आ गया, डीबी वन है, डीबी टू है, ठीक है, फॉक्स, फॉक्स बेस हो गया, फॉक्स प्रो के अंदर जो यूज होता है वो इसका एग्जाम्पल हो गया, ठीक है, फॉक्स बेस हो गया, अरे डी बेस है, डीबी वन है, डीबी टू, डीबी थ्री, ये सब इसके अंदर आ जाएगा। और फिर मैं बात कर रहा हूँ फॉक्स बेस है जो डेटाबेस में इस्तेमाल किया जाता है। अब डीबीएमएस को एक्सटेंड किया गया और बनाया गया आरडीबीएमएस, आरडीबीएमएस, ठीक है। आरडीबीएमएस की खासियत क्या थी कि अब ये हमें ये कह सकते, जो हम लोग आज के डेट में सबसे ज्यादा यूज करते हैं कि डेटा के बीच में हम रिलेशन बना सकते हैं, डेटा के बीच में हम रिलेशन बना सकते हैं। तो ये इसका जो की एलिमेंट था वो क्या था कि डेटा के बीच में ये क्या बना सकता है, तो ये मेरा रिलेशन बना सकता है, ठीक है। डेटा को ये टेबुलर फॉर्म में ये स्टोर कर सकता है, डेटा को ये टेबुलर फॉर्म में कर सकता है। कोई भी डेटा अगर टेबुलर फॉर्म में स्टोर है तो we can easily accessible, we we can easily proceed the data, हम बहुत आसानी से उस पर काम कर सकते हैं, ठीक है। अब मामला आगे बढ़ता है और इसको इनहेंस करके बनाया गया O O R D B M S, object oriented relational database management, relational database ठीक है, object oriented relational database management system, relational database management system, ये हो गया ORDBMS। अब OORDBMS में क्या आ रहा है, तो इसकी जो सबसे बड़ी खासियत थी कि ये क्या कर सकता था, ये मेरा मल्टीमीडिया डेटा स्टोर कर सकता है, ये मेरा मल्टीमीडिया डेटा स्टोर कर सकता है। ठीक है, अगर मैं बात करता हूं एग्जांपल के तौर पे, आपने सुना होगा एमएस एक्सेस के बारे में, आपने नाम सुना होगा एमएस एक्सेस के बारे में, आपने नाम सुना होगा ओरेकल के बारे में, आपने नाम सुना होगा माई एसक्यूएल के बारे में, ठीक है, आपने नाम सुना होगा एसक्यूएल सर्वर के बारे में, आपने नाम सुना होगा एसक्यूएल सर्वर के बारे में, ईटीसी। तो ये सब जो है वो आपको इस कैटेगरी में देखने को मिलता है। तो कहने का मतलब ये हो गया कि चीजें इस तरह से इंप्रोवाइज की गई। तो अभी हम साइड करते हैं कि सिलेबस क्या है, पहले इस चीजों को समझते हैं कि गाइस जहां पे डेटा है, अगर 10-20 डेटा है तो भाई इजीली मैनुअली हैंडल कर जाए, कर लेंगे, लेकिन जहां पे करोड़ों डेटा हम कैसे हैंडल करेंगे, कोई तो सिस्टम होना चाहिए। ठीक है, हम कॉपी में इंडेक्स करके रखते हैं अगर किसी डेटा को फास्टली एक्सेस करना पड़ता है, अगर नॉर्मल डेली लाइफ में बात करते हैं, लेकिन जहां पे करोड़ों का डेटा है, अरबों का data, how can we handle, तो इस चीज को हैंडल करने के लिए ही बनाया गया था डीबीएमएस का सॉफ्टवेयर। ठीक है, इसी के लिए हैंडल के लिए बनाया गया था डीबीएम। अगर हम किसी भी और सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे हैं आज के डेट पे, अगर मेरी क्लास आप यूट्यूब पे देख रहे हैं या मेरे पेड बैच पे आप क्लासेस देख रहे हैं, तो वो क्लासेस क्या है भाई, 24 hours we are providing the classes. हमारे पास बहुत सारी वीडियो क्लासेस हैं, लेकिन कहीं ना कहीं किसी डेटाबेस में रखा गया, कहीं ना कहीं वो स्टोर है, किसी हार्ड डिस्क में स्टोर है। अब वो किसी हार्ड डिस्क में स्टोर है, अब कोई ऐसा सिस्टम तो होना चाहिए कि आप क्लिक करते हैं यूट्यूब पे अभी जाके सर्च करते हो कि सर मुझे स्पेसिफिक ये वीडियो चाहिए, या मेरे पेड वीडियो पे जाके आप सर्च करते हो कि मुझे स्पेसिफिक ये क्लास चाहिए, और आराम से उसके वो वीडियो आपको सामने आके मिल जाती है। क्यों हो पाता है ऐसा? इसलिए हो पाता है क्योंकि वहां पे आपको एक पैकेज काम कर रहा है जो उस डेटा को एक्सेस करके दे रहा है। मैं तो ये वीडियो के बारे में बात कर रहा हूँ। सिंपल के तौर पे आप अपने कॉलेजेस में जाते हैं, आपको हजारों बच्चों के बीच में अपना स्कोर देखना होता है, रिजल्ट अभी आता है, आप हजारों बच्चों के बीच में आप जाते हैं आईबीपीएस कोई भी वेबसाइट पे सर्च करते हैं और देखते हैं, अपना स्कोर देख लेते हैं। तो क्या इन चीजों को एक्सट्रैक्ट करने में डेटाबेस का योगदान नहीं है? डेटाबेस का योगदान है। यानी कहीं भी अगर डेटा है, कहीं भी डेटा है, हमें अगर हैंडल करना है तो we need a database software. और इन सब कामों को इजी करने के लिए ही आता है ये सारे सॉफ्टवेयर। अब जाहिर सी बात है यार, डेटाबेस तो एक छोटा सा बात नहीं है। हम 10 लड़के का भी डेटा रखेंगे वहां पे भी डेटाबेस की आवश्यकता पड़ेगी, हम 10,000 का डेटा रखेंगे वहां पे भी डेटाबेस की आवश्यकता पड़ेगी, 10 करोड़ रखेंगे वहां पे भी डेटाबेस की आवश्यकता पड़ेगी। तो ये अलग अलग नीड है, अलग अलग मतलब फील्ड है, हम स्कूल्स में डेटाबेस यूज करते हैं, हम लोग शेयर मार्केट में डेटा का यूज करते हैं, हम लोग एडटेक में डेटा का इस्तेमाल करते हैं, हर जगह अलग अलग यूज है। लेकिन क्या हर जगह एक ही टाइप का टूल्स पे काम कर सकते हैं? नहीं कर सकते। दैट्स वाई अब यहाँ पे क्या होता है कि डेटाबेस का इवैल्यूएशन हुआ और टाइप ऑफ टाइप के मॉडल्स बने गए, बहुत अलग अलग तरह के मॉडल बनाए गए कि भाई ये एक स्पेसिफिक मॉडल बना है, इसका आप इंप्लीमेंट कर लो, ये इस एरिया पे इसका इस्तेमाल करो, इस एरिया पे इसका इस्तेमाल करो। और इस मॉडल को ही हैंडल करने के लिए, मतलब उस मॉडल में ही बहुत सारे तरह तरह के सॉफ्टवेयर हैं जो इस्तेमाल में किए जाते हैं। तो ये इसके पीछे की स्टोरी है। आसान भाषा में इसको अगर समझ सकते हैं तो डीबीएमएस क्या है, एक सॉफ्टवेयर पैकेज जो डेटाबेस को हैंडल करने के लिए बनाया गया। इसमें कुछ कमियां थी, इसको इनहेंस करके आरडीबीएमएस बनाया गया। इसके सबसे बड़ी खासियत यह है कि डेटा के बीच में ये रिलेशन बना सकता है, टेबुलर फॉर्म में स्टोर कर सकता है। फिर ये आगे बढ़ा और इसकी ये खासियत है कि आज के डेट में हम मल्टीमीडिया डेटा भी स्टोर कर पाते हैं। That is the feature of ORDBMS। ये इसके बारे में हो गया। अब जब ये हो गया तो कहीं ना कहीं डेटाबेस मॉडल का जन्म हो गया, ठीक है, कहीं ना कहीं डेटाबेस मॉडल का जन्म यहां से हो गया, ठीक है, डेटाबेस मॉडल का जन्म यहां से हमारा हो गया, डेटाबेस मॉडल का जन्म हो गया, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं डेटाबेस मॉडल के बारे में तो सबसे पहले अगर हम यहां पे देख पा रहे हैं, we are asking about the database model, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे डेटाबेस मॉडल के बारे में, तो मॉडल क्या है अगर वहां पे हम देख पा रहे हैं तो सबसे आ, अच्छा मॉडल है, यानी सब जो हर जगह इंप्लीमेंट होता है वो रिलेशनल मॉडल है, ठीक है, रिलेशनल मॉडल है, ठीक है। ये क्या मॉडल है, तो रिलेशनल मॉडल कहने का मतलब हो गया एक ऐसा डेटाबेस, एक ऐसा डेटाबेस जो कहीं ना कहीं आपका क्या, एक ऐसा डेटाबेस मॉडल जो डेटा को टेबुलर फॉर्म में स्टोर करता है। डेटा को क्या करता है, तो ये टेबुलर फॉर्म में डेटा स्टोर करता है, टेबुलर फॉर्म में डेटा को स्टोर करता है टेबल के फॉर्म में, तो उसे हम लोग कहते हैं रिलेशनल मॉडल। और यही है जो आपका आरडीबीएमएस में एग्जांपल आता है। एक बात बताता हूं, वो डेटाबेस पैकेज जो टेबुलर फॉर्म में डेटा स्टोर नहीं करेगा ना, वो आरडीबीएमएस नहीं होगा। जैसे अगर आपने कभी फॉक्स बेस पे अगर वर्क किया होगा तो Fox base column wise data store करता है, वो रो एंड कॉलम में नहीं करता है। वो पैकेज जो रो एंड कॉलम के फॉर्म में स्टोर करेगा ना, वही आपका आरडीबीएमएस। अगर नहीं है ऐसा तो सिर्फ उसको डीबीएमएस बोलेंगे, सिर्फ डीबीएमएस बोलेंगे। डीबीएमएस और आरडीबीएमएस में फर्क इतना ही है कि आपका जितना भी आरडीबीएमएस है वो डीबीएमएस हो सकता है, जितना भी आरडीबीएमएस का पैकेज है वो डीबीएमएस बोला जा सकता है, लेकिन जितने भी डीबीएमएस के पैकेज है उसको हम आरडीबीएमएस नहीं बोल सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे फॉक्स बेस है, वो डेटा को कॉलम वाइज स्टोर करता है, तो वो डीबीएमएस का सॉफ्टवेयर हो सकता है, आरडीबीएमएस का एग्जाम्पल नहीं हो सकता है। तो ये है इसके पीछे की कहानी। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ क्या है कि रिलेशनल मॉडल डेटा को टेबुलर फॉर्म में स्टोर करता है। अब टेबल में भी दो तीन टर्मिनोलॉजी जो आपको थोड़ा सा समझना चाहिए।
जैसे अगर मानते हैं कि किसी भी आ, अगर हम ऑफिस का डेटाबेस क्रिएट कर रहे हैं तो वहां पे डेटा क्या हो सकता है, वी आर एम्प्लॉय, वी आर हमारा डेटा हो सकता है। चलो चलो हम लोग अपने कोर्सेज के बारे में बात करते हैं, ये ज्यादा कोरिलेट हम लोग कर पाएंगे कि अगर हम एक इंस्टीट्यूशंस रन करवा रहे हैं यहाँ पे, तो हमारे पास डेटा क्या है, student is data, faculty is data, our courses is data, ये मल्टीपल डेटा ही होगा ना मेरे पास। तो मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे, तो इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, इसे ही हम लोग कहते हैं डेटा, ठीक है। अब आते हैं डेटा के पॉइंट पे। अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे, डेटा के पॉइंट पे अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे, तो अब यहाँ पे लॉजिक समझिए कि टेबल के फॉर्म में हम डेटा स्टोर करेंगे। तो यहाँ पे स्टूडेंट क्या है, अगर मान लेते हैं स्टूडेंट, तो स्टूडेंट क्या हो गया, स्टूडेंट एक डेटा हो गया, ठीक है। अब ये स्टूडेंट को यहाँ पे क्या कहा जाएगा, तो स्टूडेंट को यहाँ पे कहा जाता है एंटिटी, ठीक है। एंटिटी कहने का मतलब है कि कोई भी ऑब्जेक्ट, एंटिटी, स्टूडेंट क्या है, डेटा है, और उसको हम लोग एंटिटी भी बोल सकते हैं, डजेंट मैटर, इसको हम लोग एंटिटी भी बोल देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। या तो हम लोग स्टूडेंट बोलो या तो एंटिटी बोलो, कोई दिक्कत नहीं है। सॉरी, डेटा बोलो या एंटिटी बोलो, एंटिटी का मतलब ही होता है रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब एग्जाम्पल के तौर पे हम बात करते हैं यहाँ पे कि ये एक टेबल है, क्या ये एक टेबल है? अभी ये एक टेबल है? जी नहीं, ये एक अभी टेबल नहीं है। अब ये टेबल बनेगा, ये आपका ये टेबल बन गया, ठीक है, ये आपका टेबल बन गया। अगर मैं यहाँ पे देता हूं आईडी है, नेम है, ठीक है, एड्रेस है और ये फोन नंबर, ये अलग अलग चीजें यहाँ पे। अगर 10 है, एक्स वाई है, नाम देते हैं, एड्रेस मान लीजिए कि दिल्ली देते हैं, और फोन नंबर मान लीजिए 1011, कुछ कुछ नंबर देते हैं, ये वाला पार्ट है। तो ये अगर इस पे अगर मैं बात करता हूं ना मेरे प्यारे बच्चों, तो ये क्या है, ये ये एरिया को हम लोग क्या कह रहे हैं, ये आपका कॉलम है, ये या तो आपका कॉलम हो गया, ठीक है, या तो इसको आप लोग सॉरी हाँ कॉलम बोलो, या तो इसको आप लोग फील्ड बोल सकते हो, या तो फिर इसको आप लोग एट्रीब्यूट बोल सकते हो। कॉलम बोलो, फील्ड बोलो या एट्रीब्यूट बोलो। ये वर्टिकल पार्ट को हम लोग कॉलम बोलेंगे, फील्ड बोलेंगे, एट्रीब्यूट बोलेंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं, ये सबको पता है। ये वाले एरिया को हम लोग क्या बोलते हैं, तो इसको हम लोग टपल बोलते हैं, टपल बोलते हैं, ठीक है। इसको हम लोग रो बोलते हैं, ठीक है, और इसको हम लोग रिकॉर्ड भी बोलते हैं। टपल बोलो, रो बोलो या रिकॉर्ड बोलो, ठीक है। तो अब समझ में आ गया कि ये एंटिटी है, ये एट्रीब्यूट है और ये इसका टपल है। Attribute that means property of entity. अगर एक स्टूडेंट है उसकी प्रॉपर्टी क्या हो सकती है, उसका नाम, आईडी, रोल नंबर, यही तो उसकी प्रॉपर्टी है, तो that is the property of entity. ये हो गया इसके बारे में। अब यहाँ पे दो तीन टर्म और है जो आपको समझना चाहिए। जैसे एक टर्म होता है, ये आपको आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में हेल्प मिलेगा। ये सब टर्मोलॉजी अगर दिमाग में रहेगा तो आगे के क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको ईजी होगी। तो सबसे पहले बात करते हैं डिग्री के बारे में, ठीक है। डिग्री, डिग्री कहने का मतलब क्या है, नंबर ऑफ एट्रीब्यूट। डिग्री कहने का मतलब क्या होता है, number of attribute, number of attribute कहते हैं, ठीक है। नंबर ऑफ एट्रीब्यूट है वो मेरा डिग्री है। उसके बाद मेरा होता है एक टर्म होता है जिसको हम लोग कहते हैं कार्डिनलिटी, जिसका टर्म होता है उसको हम लोग कहते हैं कार्डिनलिटी, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं कार्डिनलिटी। कार्डिनलिटी कहने का मतलब क्या होता है, इसका हो गया नंबर ऑफ एट्रीब्यूट। कार्डिनलिटी कहने का मतलब होता है नंबर ऑफ टपल्स। कार्डिनलिटी कहने का मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ टपल। ये सारा समझ के रखिएगा, आगे काम आएगा। नंबर ऑफ टपल्स को हम लोग कार्डिनलिटी कहते हैं। इसके बाद जो टर्म आता है, इसके बाद जो टर्म आता है उसे हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग एक टर्म है जिसको हम लोग कहेंगे स्कीमा, ठीक है। और एक टर्म होता है जिसको हम लोग कह सकते हैं इंस्टांसेस, ये आपके सिलेबस में भी है, ठीक है। तो डेफिनेशन कभी एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, आपको टेबल दिया रहेगा और स्कीमा फाइंड आउट करने के लिए पूछा जाए या फिर आपको उसमें डिग्री फाइंड आउट करने के लिए पूछा जाए, ये सब चीजें वहां पे पूछा जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले पॉइंट पे अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे स्कीमा के बारे में, तो स्कीमा क्या है अगर देख पा रहा हूँ यहाँ पे, तो स्कीमा मतलब होता है स्ट्रक्चर ऑफ डेटाबेस। स्कीमा का मतलब क्या होता है, स्ट्रक्चर ऑफ डेटाबेस, ठीक है, structure of database, structure of database, इसको हम लोग स्कीमा कहते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ डेटाबेस को हम लोग स्कीमा कहते हैं। और इंस्टांसेस क्या होता है, इंस्टांसेस क्या होता है, ये क्या होता है, कंटेंट ऑफ डेटाबेस। ये मेरा क्या होता है, content of database, content of database, ठीक है। इसको हम लोग कंटेंट ऑफ डेटाबेस कहते हैं। ये लॉजिक समझिएगा, इसको हम लोग क्या कहेंगे, कंटेंट ऑफ डेटाबेस कहेंगे। तो अगर ये टेबल गिवन है, ये टेबल गिवन है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि इस टेबल का आ, स्कीमा क्या है, तो टेबल बन के तैयार है, हमको रिकॉर्ड नहीं फिल किया, दैट इज स्कीमा। स्कीमा मतलब स्ट्रक्चर, यानी कि सिर्फ अगर आप कॉलम कंसीडर आउट कर रहे हैं, एक ब्लैंक टेबल आप देख रहे हैं, तो उसको आप स्कीमा बोल सकते हो। इंस्टांसेस क्या होता है, जब उसमें हम कंटेंट फिल कर देते हैं, जो इसमें ये रिकॉर्ड है, ये रिकॉर्ड है, मान लीजिए कि ये भी कोई रिकॉर्ड है, तो इसे हम लोग इंस्टांसेस कह देंगे। जो स्नैपशॉट ऑफ टेबल होता है, ठीक है, यानी कि जो रिकॉर्ड पार्ट होता है उसको हम लोग इंस्टांसेस कहते हैं। दो चीज हो गया। तीसरा पॉइंट पे याद रखिएगा, अगर हमसे पूछा जाए कि इस टेबल की डिग्री कितनी होगी, आप भी मुझे कमेंट करके दे सकते हैं, ठीक है, इस टेबल की डिग्री कितनी होगी, तो एक दो तीन चार, इसमें चार कॉलम है, तो इसकी डिग्री कितनी हो गई, चार हो गई। अगर हमसे पूछा जाए कि आप मेरे को बताओ कि आ, इसकी कार्डिनलिटी कितनी है, अगर आपसे पूछा जाए कि इसकी कार्डिनलिटी कितनी है, तो आपका क्या आंसर होगा। अगर कार्डिनलिटी पूछा जाए तो कार्डिनलिटी कितना होगा, तो वो आपका एक और दो, यानी कि दो इसकी कार्डिनलिटी होगी, दैट इज द वे. तो ये हो गया इसके बारे में, ठीक है। ये बेसिक टर्मिनोलॉजी है जो रिलेशनल मॉडल में टेबुलर फॉर्म में स्टोर होता है, और इसके ये सारे फीचर है वो दिमाग में आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। तो पहला मॉडल हो गया रिलेशनल मॉडल। दूसरा मेरा होता है नेटवर्क मॉडल, ठीक है, नेटवर्क मॉडल, ठीक है, नेटवर्क मॉडल कहने का मतलब क्या हो गया? नेटवर्क मॉडल, अब एक बात समझो, जैसे कि अगर हम रिलेशनल मॉडल बना रहे हैं, यानी कि कोई भी डेटाबेस सॉफ्टवेयर, वो मेरा एम एस एक्सेस हो सकता है, वो ओरेकल भी हो सकता है, वो आपका एसक्यूएल सर्वर भी हो सकता है, वो कोई भी अगर डेटाबेस का सॉफ्टवेयर है, अगर टेबल क्रिएट करने की एबिलिटी उसके अंदर है तो we can say it's based on relational model. समझना पहली पॉइंट को, धीरे धीरे ये चीज को इनहेंस करना होगा आपको कि वो डेटाबेस सॉफ्टवेयर जो आपका सिर्फ आप ऐसे बोल सकते हो कि जो टेबल क्रिएट कर सकता है, जो टेबुलर फॉर्म में डेटा को स्टोर कर सकता है, we can say we we say कि it's a based on relational model. ठीक है, अब यहां पे अगर मैं बात करता हूं एमएस एक्सेस का, तो एमएस एक्सेस इसका एग्जांपल एक छोटा सा लेते हैं। एमएस एक्सेस क्या है, हम लोग सर्वर पे इसका इस्तेमाल नहीं करते, लोकल पीसी बेस्ड अगर सॉफ्टवेयर बना रहे हैं ना, अगर मान लो मैं अपने स्कूल का सॉफ्टवेयर है जो ऑनलाइन मेरा वो सॉफ्टवेयर नहीं है, हम डेस्कटॉप बेस्ड वर्जन वो सॉफ्टवेयर है, तो वो सॉफ्टवेयर मेरा क्या हो जाएगा, वो रिलेशनल मॉडल होगा, लेकिन वो नेटवर्क मॉडल नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि वो किसी सर्वर पे बेस्ड नहीं है। लॉजिक समझ में आ रहा है ना? यानी वो डेटाबेस जो टेबल तो बना रहा है लेकिन सर्वर पे जाने की उसके अंदर एबिलिटी नहीं है, तो उसे हम लोग कहेंगे सिर्फ रिलेशनल मॉडल। ठीक है, अब उसी प्रकार कि अगर कोई ऐसा डेटाबेस मॉडल बना रहे हैं जो सर्वर पे इंस्टॉल कर सकते हैं और क्लाइंट उसको एक्सेस कर सकता है, टू टीयर पे जो काम करेगा, टू टीयर पे जो काम करेगा, आर्किटेक्चर पे आगे डिस्कस कर रहे होंगे, जो टू टीयर आर्किटेक्चर पे काम करेगा उससे हम लोग कहेंगे नेटवर्क बेस्ड मॉडल। ठीक है, यानी एक ऐसा डेटाबेस मॉडल जो सर्वर एंड इंस्टॉल होगा, ठीक है, और क्लाइंट उसको एक्सेस कर पाएगा, वो उसको नेटवर्क मॉडल कहते हैं। यानी कि ये कैसा मॉडल हो गया, जो क्लाइंट सर्वर के फॉर्म में स्टोर होता है, जो क्लाइंट और सर्वर के फॉर्म में डेटा स्टोर करता है, जो क्लाइंट और सर्वर का फॉर्म में डेटा स्टोर करता है उसको हम लोग नेटवर्क मॉडल कहते हैं। ठीक है, उसके बाद आता है मेरा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल। उसके बाद मेरा आता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल। ठीक है, object oriented model, object oriented model. ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल क्या हो गया, वो मॉडल, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल के बारे में अगर मैं बात करता हूं, वो मॉडल जो आपको मल्टीमीडिया डेटा स्टोर करवा सकता है। जैसे कि पहले के दौर में, आज के डेट में क्या है कि हम लोग वीडियो भी स्टोर कर पाते हैं। हर पैकेज में क्या एमएस एक्सेस में वीडियो स्टोर कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे, लेकिन ओरेकल 11 में हम वीडियो स्टोर करवा पाएंगे। आज एसक्यूएल सर्वर में भी हम लोग ये काम करवा पा रहे हैं। तो कहने का मतलब है वो पैकेज, वो पैकेज जो इस तरह के फीचर्स को इनहेंस कर पा रहा है उसको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल कहेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे जो ऑब्जेक्ट और क्लास के फॉर्म में काम कर सकता है, ठीक है, जो ऑब्जेक्ट और क्लास के फॉर्म में काम कर सकता है, जो ऑब्जेक्ट एंड क्लास के फॉर्म में काम कर पाएगा उसे हम लोग ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल कहेंगे। जो ऑब्जेक्ट और क्लास के फॉर्म में काम कर पाएगा उसको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल कहेंगे। ठीक है, इसके बाद एक होता है हिरारिकल मॉडल। ठीक है, एक हमारा क्या होता है, हिरारिकल मॉडल। सारे बच्चे एक बार कनेक्ट हो पाएंगे, आपको आवाज आ रही है तो एक बार सारे बच्चे कनेक्ट हो पाएंगे, आपको कोई दिक्कत तो नहीं है। तो अगला जो मॉडल है वो मेरा क्या है, हिरारिकल मॉडल। ठीक, हिरारिकल डेटाबेस मॉडल कह सकते हैं।
Hierarchical database मॉडल, ठीक है। यानी जो डेटा स्टोर करता है हिरारिकल पैटर्न में करता है, यानी कि पेरेंट और चाइल्ड के फॉर्म में करता है, ठीक है, इस फॉर्म में। या हम लोग जो भी अगर बड़े नेटवर्क के बारे में बात करें, इंटरनेट सिस्टम है वो हिरारिकल सिस्टम है, ठीक है। अब देखो क्लाइंट सर्वर क्या होता है ना, जैसे नेटवर्क है, अगर मैं लैन पे भी काम कर रहा हूं तो वो भी एक नेटवर्क बेस्ड मॉडल होगा, लेकिन वही अगर मैं वैन पे काम कर रहा हूं तो वो मेरा होगा हिरारिकल डेटाबेस मॉडल। दोनों में अंतर यही है कि नेटवर्क मॉडल जो है वो छोटे बेस पे हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं और हिरारिकल है वो बड़े लेवल पे काम करता है, यानी इंटरनेट सिस्टम जो है वो मेरा पूरा इस पे ही बेस्ड है, यानी जहां पे लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा होगा वो एक सेंट्रलाइज सर्वर पे हम लोग नहीं रख सकते, हिरारिकल मैनर में हमें रखना पड़ता है, क्योंकि ताकि हम उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड कर, सिक्योरिटी सबसे ज़्यादा होता है, ये सबसे ज़्यादा सिक्योरिटी इसको हम लोग कह सकते हैं, तो सिक्योरिटी इसमें बहुत ज़्यादा होता है और बड़े लेवल पे हैंडल करने की इसके अंदर एबिलिटी होती है, ठीक है। तो this is the way of hierarchical model. तो हिरारिकल मॉडल के बारे में क्या कहा जा सकता है, जो पेरेंट और चाइल्ड के फॉर्म में डेटा स्टोर करे, जो पेरेंट और चाइल्ड के फॉर्म में डेटा स्टोर करे, यानी कि एक डेटा यहाँ पे इंस्टॉल है, यहाँ पे इंस्टॉल है, यहाँ से यहाँ एक्सेस हुआ, फिर ये एक्सेस किया जा सकता है। इस तरह हिरारिकल पैटर्न में डेटा एक्सेस किया जा सकता है, उसको हिरारिकल डेटाबेस मॉडल कहेंगे, ठीक है। तो ये है टाइप ऑफ डेटाबेस मॉडल, ठीक है। उसके बाद नो एसक्यूएल मॉडल भी होता है जो आगे हम देख रहे होंगे यहाँ पे। तो ये सब आपका हो गया टाइप ऑफ डेटाबेस मॉडल, जो आई होप आपको ये समझ में आ रहा होगा। कोई दिक्कत यहाँ पे, कोई कंफ्यूजन? ठीक है। तो this is a type of database model जो हम लोग यहाँ पे अब सबके फीचर्स अलग अलग हैं, सबसे फी, अब फीचर अलग अलग है, जैसे मैंने ऑलरेडी बताया कि कोई बड़े एरिया में, कोई छोटे एरिया में, ठीक है। इसके बाद हम लोग ई आर मॉडल, तो ई आर मॉडल ना एक एक्चुअल प्रैक्टिकल मॉडल नहीं कह के हम लोग कहेंगे कि एक तरह से आप थ्योरेटिकल मॉडल कहते हैं, जो एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल हम लोग बात करते हैं। ई आर मॉडल भी आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है, ई आर मॉडल। तो ई आर मॉडल क्या होता है, बेसिकली क्या होता है, किसी भी डेटाबेस के बेस के बीच में अगर डायग्रामेटिकल अप्रोच मुझे दिखाना है, उसको फंक्शनलिटी दिखाना है, तो हम लोग ई आर मॉडल को प्रीफर कर रहे होते हैं, वो मेरा अलग अलग। इसके बाद अलग अलग भी बोलते हैं कि no SQL model, no SQL क्या होता है आगे देख रहे होंगे। तो ये सब भी मॉडल मुख्यतः यही है आपका relational model, hierarchical model, network model और आपका ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, ये मेन है। और इसके ई आर मॉडल भी बोल सकते हैं, एक डायग्रामेटिकल अप्रोच पे काम करता है। तो this is the type of model. अब है कि यहाँ से क्वेश्चंस क्या बन सकता है, आपसे फीचर दिया रह सकता है। इन दैट केस वैसे डायरेक्ट क्वेश्चन इससे नहीं बनेगा, ठीक है, क्योंकि फंडामेंटल ही है ये पूरा। इन दैट केस आपसे पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा मॉडल है या नहीं, आपको सिनेरियो दिया रहेगा और ये बोला रहेगा ये किस मॉडल का फिट बैठता है, विच स्टेटमेंट राइट है, विच स्टेटमेंट फॉल्स। तो उस तरह से आपको, अगर आपको फीचर पांचों के बारे में मालूम है तब वहां पे क्वेश्चन आंसर कर सकते हो यहाँ पे।
तो आपको इस तरह की चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो this is all about the database model, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, आज की वीडियो में मैंने दो तीन चीजें हैं डिस्कस की, जैसे इंट्रोडक्टरी वीडियो। तो आज की वीडियो में सिर्फ मैंने डिस्कस करने क्या क्या, डेटाबेस क्या है, डेटाबेस क्या है, collection of interrelated data, DBMS क्या होता है, एक सॉफ्टवेयर पैकेज जो डेटाबेस को हैंडल करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है, डीबीएमएस को इनहेंस करके आरडीबीएमएस फिर ओआरडीबीएमएस बनाया गया, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कशन किया किसके बारे में, तो डेटाबेस मॉडल के बारे में, जिसमें मैंने रिलेशनल मॉडल के बारे में डिस्कस किया, जिसमें मैंने आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के बारे में डिस्कस किया, और सबसे इंपॉर्टेंट रिलेशनल मॉडल के सारे एंटिटी के बारे में डिस्कस किया, स्कीमा क्या होता है, इंस्टांसेस, क्योंकि आप जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो number of schema find out करना, ये क्वेश्चन आता है न्यूमेरिकल के सेंस में, आपको कार्डिनलिटी फाइंड आउट करना, ये सब चीजें आपसे वहां पे पूछा जाएगा। तो इतना अगर दिमाग में समझ में आ गया तो आज की वीडियो मेरी सक्सेसफुल है। कल की वीडियो में मैं चर्चा करूंगा आर्किटेक्चर के बारे में, कल आर्किटेक्चर होगा और फिर धीरे धीरे करके ऐसे ही बढ़ रहा होगा, ठीक है। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे वीडियो के लिए मेरे साथ लगातार जुड़े रहे शाम पाँच बजे ओनली ऑन UGC NET Adda247। तो कल आर्किटेक्चर पढ़ने के लिए आइएगा जरूर शाम पाँच बजे। Take care, good luck, wish all the best, thank you.